प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? मैं उमीद करती हूँ, आप सब स्वस्थ होंगे, खुश होंगे बच्चों, आप लोग भगवान गणेश जी को बहुत प्यार करते हैं, है ना? कितने भोले भाले और अच्छे दिखते हैं भगवान गणेश जी, जो लोग गणेश जी की सच्ची भक्ती करते हैं, भगवान गणेश उनके सारे बिगड़े काम बनाते हैं बच्चों, आज मैं आपको भगवान गणेश जी से जुड़ी हुई एक ऐसी ही अनोखी कहानी सुनाने जा रही हूँ जो आपके चहरे पर खुशी तो लेकर आएगी, साथी आपको एक शिक्षा भी देगी बच्चों, ये कहानी गणेश जी की शादी से जुड़ी हुई है चलिए, आज मैं आपको ये गणेश जी के विवाह से जुड़ी हुई कहानी सुनाती हूँ इसे ध्यान से सुनिएगा भगवान गणेश अपने बच्पन से ही काफी चंचल सोभाव के थे उनकी सवारी मुशक है विग्न हर्ता श्री गणेश जी को मोदर यानि की लड़ू खाने में सबसे ज़्यादा प्रिय है गौरी पुत्र गणेश जी को विग्न हर्ता की रूप में जाना जाता है भगवान गणेश को एक दन्त कहा जाता है उन्हें लंबोदर रूप में पूजा जाता है लेकिन अपने एक दन और लंबोदर स्वरूप के कारण ही भगवान गणेश को अपने ही विवाह में काफी कठिनाई का भी सामना करना पड़ा भगवान गणेश इससे इतने नाराज हुए कि वो बाकी अन्य देपताओं के विवाह में भी परिशानियां खड़ी करने लगे असल में गणेश जी के गर्ज मुख में दो दांथ थे लेकिन एक बार भगवान परशुडाम ने घुस्से में आकर उनका एक दांथ फ़रसे से काट दिया था जिस कारण से उनका एक ही दांथ रह गया इस घटना के बाद से गणेश भगवान को एक दंथ या वक्र तुंड कहा जाने लगा वहीं उन्हें लंबोदर इसलिए कहा गया क्योंकि बच्छपन में वो दिन भर अपनी मा पारवती का दूद पीते रहते थे ये देखकर प्रेम भाव में उनके पिता भगवान शिव ने उन्हें कहा कि तुम इतना दूद पीते हो कि कहीं लंबोदर ना हो जाओ इन्ही घटनाओं के बाद से गणेश भगवान को एक दंथ और लंबोदर पुकारा जाने लगा लेकिन उनके इसी एक दान और लंबोदर रूप के कारण उनसे कोई विवाह करने को तैयार नहीं था भगवान गणेश इस बाद से भूट गए उनकी नाराजगी इस कदर बढ़ी कि भगवान गणफती अपनी सवारी मूशक की सहायता से दूसरे देवताओं के विवाह में बाधा पहुँचाने लगे ठक हार कर सभी देवताओं ने अपनी समस्या जाकर ब्रह्मा जी से कही ब्रम्मा जी ने सभी देवताओं की बात सुनकर गणेश जी की समस्या का समाधान निकालने के लिए अपनी दो पुत्रियों रिद्धी और सिद्धी को गणेश जी के पास शिक्ष्या ग्रहन करने के लिए भेज दिया जब भी गणेश जी किसी देवता के विवाह में बाधा पहुचाने जाने वाले होते थे उसी समय रिद्धी और सिद्धी उनसे कोई प्रश्ण पूछ लेती जिससे उनका ध्यान बट जाता और उधर देवताओं का विवाह बिना किसी रुकावट के संपन्न होने लगा गणेश जी को जब तक इस बात का हैसास हुआ तब तक म्रम्मा जी ने रिद्धी और सिद्धी से उनके विवाह का प्रस्ताव रख दिया गणेश जी की स्वीकृती से एक साथ रिद्धी और सिद्धी से उनका विवाह संपन्न हुआ जिनसे इन्हें शुब और लाब पुत्रों की प्राप्ति हुई तो बच्चों इस तरह से श्री गणेश जी की शादी हुई इसकी सबसे जारा खुशी देवताओं को हुई क्योंकि अब उनकी शादियों में गणेश जी ने परिशानी खड़ी करनी बंद कर दी थी तो बच्चों है ना भगवान श्री गणेश की शादी की कहानी रोचग और मज़ेदार ऐसी ही भारते सनातन धर्म से जुड़ी हुई अद्भुत और शिक्षा देने वाली पौरानी कथाएं लेकर हम फिर से हाजिर होंगे कब तक के लिए मुझे दीजे इजाज़त नमस्कार